Hello student, very good morning all of you. Today I am going teaching you standard third subject, Marygold English. So open this book and now unit number 5. Unit number 4 जो हमने complete किया था. So उसके हमें जो वर्क बूक है वो आपको रीचेप करने के लिए आपको स्कूल लाए होंगे. तुमें नेक्स चेप्टर यूनिट नमबर 5 दो बलून में. बलून में मिन्स गुबारा वाला आप सबको पताए होगा कि बलून में जब आता है तब क्या क्या चीज़ लेके आता है तो गुबारे होते हैं कहीं टोईज भी होते हैं. तो यह जो चेप्टर है वो गुबारे वाले के च्वर यह पोयम है. तो यह उनके लिए है. तो दो बलून में विजिट यूर मार्केट. तो मार्केट में आपने बलून में से आपने विजिट तो किया ही होगा. Let's see what this balloon man bring with him. So, जो यह बलून में है वो अपने साथ क्या-क्या लेके आता है. तो आपने देखाई होगा. So, I start read the poem. He always comes on market days and holds balloons a lovely bunch and in the market square. He stays and never seems to think of lunch. So, he always comes on market day. यानि कि जब बाजार का दीन होता है तब वो हम्मेशा वो बलून में आते हैं और फिर and hold balloons a lovely bunch. Hold यानि पकड़ना. फिर वो अपने हाथों में इसे बलून पकड़के जो उसका बंच जो होता है वो किसे प्यार असा दिखता है. And in the market square he stays and never seems to think of lunch. So, square he stays मतलब कि जो market square यानि कि जो बाजार का जो चोप होता है उसको क्या कहते हैं market square. So, वो market के जो चोप होता है वहाँ पे क्या खड़ा रहता है और वो कभी भी अपने जो lunch है उसके बारे में कभी नहीं सोचता है. वो क्या सोचता है कि अपने जो भूबारे वो बेच जाये सा. There are red and purple, blue and green. And when it is a sunny day, the cards and people get between you see them signing far away. So, balloons कौन कौन से रंग से है? So, red and purple, blue and green. तो देखो यहाँ पे red, purple, green and blue. And when it is a sunny day, जब sunny day मातलब कि धूब के जब दीन होते हैं, the cards and people get between. So, cards यानि कि जो गाडिया होती हैं और जो लोग होते हैं उसके बीच में, से वो you see them signing far away. तो वो उसके उसकी जो shining यानि कि प्रकास से वो दूर तक हमें दिखाई देते हैं गुबारे वाले. And some are big and some are small. तो वो गुबारे कैसे हैं? So, थोड़े बड़े हैं और थोड़े हैं वो छोटे हैं. All tied together with a string. And if there is a wind at all, they tug and tug like anything. So, all tied, यानि कि जो सारे गुबारे हैं वो बंदे हुए हैं. किस से बंदे हुए हैं? String, strings मतलब धागे, धागे से जो गुबारे हैं वो सारे बंदे हुए हैं. And if there is a wind at all, they tug and tug like anything. और जो कभी, जब wind मतलब हवा आती है, तो वो सारे कुबारे से, जब एक दूसरे से टक राते हैं, तो कैसी आवाज आती है? इसे tug and tug, यानि कि tug, tug एसी आवाज आती है. Some days, perhaps, he will let them go and we shall see them sailing high and stand and watch them from below. The wood looks pretty in the sky. Some days, perhaps, he will let them go and we shall see them sailing high. और शायद कुछ दिन जब वो गुबारा जो है, वो जब छुट जाता है, तब वो कैसा दिखा देता है? जैसे आकाश में, ऐसे उपर, उपर, ऐसे high, यानि कि जब पुचाई उठता जाता है. And stand and watch them from below. They would look pretty in the sky. जब हम नीच्चे से खड़े होकर उसे देखते हैं, तो वो कैसा लगता है? आकाश में एक सुन्दर सा दिखाई देता है. Pretty means सुन्दर. तो एक सुन्दर सा दिखाई देता है. So ये जो poem है किसने राइट की है? रोज, फेली में. So new word से bunch, bunch means बुच्छा, square, square means चोराहा, sunny, यानि कि धुब, टग, यानि कि आवाज आना, इसी गुब बारे जब टक रहा थे तो उसकी आवाज आती है. So warm work is read the chapter. तो आपको ये poem read करनी है.